हत्या का यह पूरा मामला है गोरफपुर से बड़ी खबर बच्चे के अपरण और हत्या का पूरा मामला है आरोपियों पर अनसर लगाने किसी हमने दिये आदे पाश्ट रेकोर्ट में सुनवाई के आदेश भी दिये गए पिर्ट परिवार को पाश्ट लाग की आर्थिक मदद का ऐलान किया गया है बड़ी खबर आपको बदा दे गोरफपुर से बच्चे के अपरण और हत्या का यह पूरा मामला है आरोपियों पर अनसर लगाने किसी हमने आदेश दे दिये हैं योगी आज इतना आप ने इस घटना को लेकर दुख भी जाहिर किया है गोरफपुर से खबर आपको बता रहे हैं बच्चे के अपरण और हत्या का यह पूरा मामला है जो आपर आरोपियों पर अनसर लगाने के सीम ने आदेश दिये हैं और इसी खबर पर जाता जानकारे के हमारे सायोगी प्रवीन तरपाठी हमारे साथ जोड़ चुके हैं प्रवीन आरोपियों पर अनसर लगाने के सीम ने आदेश जारी कर दी हैं तो वहीं पाच लाग के आर्थिक मदद भी की गई क्या कुछ है जानकारे आपसे जाना चाहूंगी जो मैं आपको बता दूँ कि इस खटना के होने के बाद सीम योगी आदेश तनात में इस पूरे खटना पर बहुत ज़्यादा दुख जट किया है और उन्होंने तकाल प्रभाव से इसको भी आदेश दिया है इस पूरे खटना के तुरंट जात की आनी चाहिए और उन्होंने इस पूरे खटना करन को देखती है इस पर एन्वस्ते भी लागू कर दिया है और फास्ट ट्रैक के जरीए इस पर तुरंट नयाई की बेवस्था की मांग भी की है तो कहने का ताफ पर यह है कि योगी आदितनात ने इस पूरे मामले को अच्छी तरीके से संग्यान में लिया है और पांच आरोपी पूरी तरफ से गिरफतार भी हो गया है और दो आरोपी बीवाब है फरार हैं लेकिन उम्मीद जताई जा रही है कि कुछी घंटों के अंदर उन दो आरोपी को भी पूरी तरीके से गिरफतार कर लेगी बहुत बहुत शुक्र है आपका इंसा भी जानका देख ले तो बच्ची के अप्रण और हत्या का यह पूरा मामला है जिसमें सियम योगे आदितनाथ ने दुख भी जाहर किया और आरोपियों पर नेसे लगाने के सियम ने आदेश चारी किये है पास्ट्रैक कोट में सुनवाई के आदेश भी दिये गए है पीडिट परिवार को पाच लाग की आर्थिक मदद का एलान किया गया सीता पुट से बड़ी ख़बर आपको बता देते हैं